पुलिस के हाथो पकड़े चाएंगे बलकि लोगों किस सेहत पर भी इसका बुरा असर पड़ेगा ऐसे ही एक आरोपी को पुलिस ने धर दबोशा है जो फेरी लगा कर नकली घी बेशता था इसके पास से पुलिस ले 22 किलो 500 ग्राम अवानग घी 25 लीटर सोया बीन तेल एसेंस और इलेक्ट्रोनिक तराजू आधी सावान शप्त किये हैं मावला एंपी के जवड़पुर से सामने आया है देखिए ये पूडी खपर बताया जाता है कि क्राइम ब्रांच को सूचना मिली थी कि थाना बिजय नगर अंतरगर लामती रोट इस्तिफ बचपन स्कूल के पास रहने वाला बेदप्रकाश गुपता फेरी लगा कर नकली ये बेचता है अपने घर में डालडा गी और सोय बेन के तेल में घी का एंसेंस मिलाकर आमाना गी बनाकर बेच रहा है इस मामले की जौनकारी बिजय नगर थाना प्रभारी संदीपी का ठाकों ने फूड अधिकारी को दी और मौके पर पहुँचे फूट अधिकारी पंकर सीरी वास्ताव प्रियोक्षाला के केमिस्ट सौरप कौतम क्राइम ब्रांच और थाना स्टाप की चीम ने उसके घर में दविश थी वह डालडा गी और सोय बिन तेल को मिला कर गी बनाती हुए मिला पुलिस ने नकली घी के अलाबा सोय बिन तेल 25 लीटर हल्दी पाउडर का खुला पैकेट एंसेंस की शीशी खुली हुई डालडा के खाली टी जब्द किये इसके बाद चलित खाद परिक्षन प्रियोक शाला के कैमिस्ट सौरप कौतम ने घी के परिक्षन के बाद चाच रिपोर्ट पेश की जिनके अनुसार बेद प्रकाश गुप्ता द्वारा बनाई जा रहे घी को आमानत पाया गया और उसके खिलाप अपराद पंजिबत कर विवेचना में लिया गया जिसकी जाच की गई कि तो वो नकली पाया गया खाद्य विवाग की भी टीम हमारे साथ में थी जिन्होंने सेंपल को लेकर और चेक किया तो तदकालिक रिपोर्ट में वनिस्पती होना पाया गया और अन्यभी सेंपल जो लिए गया है वो जाच के लिए वो पाल जा रहे ह इसमें मामला पंजीवद के बाद मामला पंजीवद कर चाथ में लिया गया है जबलपोर से हरिश्टुबे सागर टीवी न्यूज सोने एबम चान्दी के आवुशडों की अनुपम शंकला लक्ष्मी नारेंट जोलर्ड संपूर्न हॉल्मार्ग जोलर्ड एंटी कुंदर ओल्की इटलियन जोलर्ड आईजी आई द्वारा प्रमाडिर डाइमाइड जोलर्ड एबम राशिरत्न हमारा पता है मेडिकल कॉलेज के आगे तिली रोड सागर